अनूठी में आपका स्वागत है दिवाली आ रही है, त्योहाद शुरू हो गए हैं और पकवान बनने शुरू हो गए हैं ये देखिये, आज मैं बना रही हूं बेसन के लड़ू और मेरे तरीके के बेसन के लड़ू इतने आसान होते हैं कि इसमें कम घी में बनते हैं, देखे ये मैंने लिया है एक किलो बेसर, इसको मैंने चलनी से चान के कड़ाई में मैं सूखा भून रही हूँ, धीमी आज पे धीरे धीरे इसको मैं लाल कर लूँगी बिना घी के, बिना घी के इसको मैं लाल कर लूँगी और जब ये तिर दी ती हों यह लाल हो रहा है दी ती एक गुलाबी गुलाबी भून गया है आप बेशन जब शुखा भूनते हैं तब आप भ्यान रखिएगा कि बेशन में गोलिया नहीं पढ़नी चाहिए आप बेशन को अच्छे से चाहिए जिस उसकी गोलियां छल्ली में रह जाए और उसकी गोलियों को आप हतेली से या चम्मच से चूरा करके फिर आप छानते रहें तो इस तरह से आप छानिएगा गोलियां नहीं रहनी चाहिए पुरा भुर भुरा बेसन रहना चाहिए सुखा एक साथ तो वो अच्छा रहता है नहीं तो रोडियां पढ़ जाती है तो वो सही नहीं रहता अब देखिए मैं इसमें मैंने ये लिया है आदा किलो से के करीब घी लिया है मैंने अब ये मैं इसमें डालूँगी धीरे धीरे जित्ता घी लगेगा उत्ता डालूँगी तो कि ये भुन गया है अब ये घी नहीं लेगा और सारा घी ये छोड़ता जाएगा अपने आप तो मैं जितना घी की जवरत होगी। बस उतना घी इसमें डालूंगी। फ्लेम मेरी सिम है, सिम फ्लेम पर ही काम करना है। यह देखिए। जितने घी की जवरत होगी उतना हम डालेंगे। अगर हम कच्छे बेसन में गी डालते हैं तब वो गी लेता जाता है अपने भूनने के लिए और फिर बार में वो गी छोगता है जब वो भून जाता है इसमें वो प्रॉब्लम आपको नहीं है कुछ भी आप सीधे बस इसमें भून लिया आपने देखे कितना सुन्दर रंगत आ गई है बेसन की है ना एक सा भून लिया है ये बड़ी असानी से चिपका नहीं है कुछ निवाना कंधे को चल जादा हो जोर पड़ा है और ये मेरा घी काफी है इसमा आधा किलो से करीब एक कप गी आपन कभी कम पड़ा है आधा कम तो ये आधा किलो से कम गी लगा है मैंने उतना गी लिया है जितने की इसमें जोरत थी देखे भून लिया अब हम इसको एक आज क्या है ठंडा होगा तो लग जाएगी ठंडा होने तक में हम फ्लेम आफ कर द देते हैं और इसको हम ठंडा होने देते हैं ना इसको हम ठंडा होने देते हैं हलो हाँ फ्रेंड्स देखिए ये बेसन मैंने इसको रूम टेंपरेचर पर ले आई हूं और ये बहुत ठंडा भी नहीं है और ये गरम भी नहीं है और देखिए ये बिल्कुल धीला-धीला सा है अब हम इसमें डालेंगे बिल्कुल ये एक कप, फ्री फोर्थ कप है काजू और बदाम, देसी घी में मैंने भून कर इनको पीस लिया है आप इनको दरदरा भी रख सकते हैं, साबुद भी डाल सकते हैं, टुकले में भी डाल सकते हैं मैं पिसा हुआ डाल रही हूँ, क्योंकि मेरे घर में जो old मेरे family members हैं, बड़े बुजर्ग हैं, वो फिर ये लड़ू नहीं खा पाते हैं, तो इसलिए मैं ये पिसा हुआ मेवा डाल रही हूँ और इसमें मैं पिस्ता नहीं डालती हूँ, दूद के लड़ू जो भी होते हैं, उनमें मैं पिस्ता डालती हूँ, बेसन के लड़ू में मैं पिस्ता नहीं डालती हूँ, ठाली काजू, बदाम, और बहुत हुआ, तो मखाना में भून करके, इसी तरह से दरदरा पीस करके म और ये है पिसी लाइची पिसी लाइची मैंने ले लिए है वन टेबल स्पोन आप कम भी ले सकते हैं ज़्यादा में ले सकते हैं तो हम यह दोणों चीजे इसमें मिला दे और अब हम इसमें अच्छे से इसको मिला दे प्रेंस देखिए अब ये मैंने इसमें पिसी इलाईची और पिसा हुआ ड्राइफरूट काजू और बडाम बस मैंने देशी गी में उनको लाल करा और मिकसी में पीस लिया पिसा हुआ वो ड्राइफरूट 3-4 गप था वो मैंने इसमें अच्छे से मिला लिया, वन टेबल स्कूल, पिसी छोटी इलाईची, वो मैंने इसमें मिला लिया, अब हम ये डाल रहे हैं देसी बूरा, पिसी चीनी भी आप डाल सकते हैं, देसी बूरा थोड़ा कम मीठा होता है, और ये सारा मौश्चर ले लेता है, इसम मैं अभी 100 ग्राम बूरा और डाल हूँ, देखिए फ्रेंग भी मैंने इसमें बूरा डाला है, और मैं इसको हाथ से, खूब अच्छे से मल रही हूँ, जित्ता मैं मलूंगी उतना इसमें घी जो है, वो एक साख होता जाएगा, और देखिए इसमें घी नहीं नजा दा रह लेता है, और हमने ये गुनगुना नहीं रखा जादा, गरम नहीं रखा है, क्योंकि क्या होता है, गर हम गरम रखते हैं, उसी समय चीनी की या बूरे की चाशनी बन जाती है, जो फिर आपके लड़ू को खराब करती है, ये देखिए नीचे से आ रहा है बूरा, तो हम इस लगा कि इसमें मेरे को बूरा और चाहिए, मैंने इसमें 100 ग्राम बूरा और डाला, तो मैंने इसमें टोटल आधा किलो बूरा डाला है, आप और मीठा खाना चाहते हैं तेज, तो आप और मीठा डाल सकते हैं, कोई प्राब्लम नहीं, जितना मीठा आप खाना चाहते हैं, आप उसे साप से मीठा डालेए, अब मैं इसको खुब अच्छे से मलूंगी और उतना ही घी देखे इस में आता जाएगा उपर, इतना कं घी होने के बावजूद देखे कितने अच्छे से ये, ये देखे, किती अच्छे से बाइंडिंग हो रही है ना इसकी ये देखे, हाँ देखिये friends यह मैं लड्डू बना रहे हूं इस size के यह लड्डू iS size के बनते हैं मेरे और यह फिर iSpoon से तो यह बड़े size के लड्डू तो आप जिस साइज के भी लड्डू बनाना चाहते हैं आप उस साइज के लड्डू बना सकते हैं मैं लड्डू बना रही हूँ आप आपको दिखाते हैं देखिए मैं लड्डू बना रही हूँ इससे क्या होता है एक साइज के लड्डू बनते हैं हाथ से क्या होता है लेने में अलग-अलग साइज के लड्डू बनते हैं या वह होता है तोड़ने में भी वह लगता है हमको तो ये आप देखिए तो मैं आपको लड्डू बना के दिखाते हूँ फ्रेंज देखिए ये लड्डू बने है इस साइस के लड्डू बने है ये 12 अभी 15 लड्डू इस साइस के और बन सकते हैं इतने मैटीरियल में तो मैं बना रही हूँ, लेकिन मैं कुछ अब लड़ू बड़े बनाए हैं, अब मैं कुछ इस साइस के छोटे लड़ू बनाऊंगी, तो इसलिए आप चाहें, तो सारे बड़े बना सकते हैं, आपके उपर है, आपके साइस के लड़ू बनाना चाहते हैं, तो देखें किते बने करीब इस साइज के करीब मेरे 30 एक लड़ू बन जाएंगे इतने मटीरियल में तो आप बनाएए एंजॉय करिए दिवाली पर सबको खेलाएए और मेरे चैनल पर आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद थैंक यू सो मच और मैं उमीद करती हूँ आपने एंजॉय किया होगा आप मेरे चैनल पर अगर अभी नए आए हैं तो सब्सक्राइब करिए और अपने फ्रेंड्स को अपने मिलने वालों को फैमिली में सबको बताईए सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए शेयर करिए और एंजॉय करिए कमेंट करिए आपको कैसा लगा और मैं में चल रहा है आजकल अर्जुन और धरम युद के मेरे स्पीकिंग ट्रीपर मैं लिखती हूं तो मेरा विचार मंधन ब्लॉग है स्पीकिंग ट्रीपर तो उसका भी मैं आजकल शेयर कर रही हूं अपने अभाग अनुचे आप उसको भी देखिए सुनिये और आनन्द उठा हैंगी थैंक यू सो मच फ्रेंग्स थैंक्स अलोट